Hello everyone, Rahul Sharma this side from Equity99 और मैं आप सभी लोगों का इस वीकली वीडियो श्रृंखला में स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप सबसे माफ़ी मांगूंगा कि पिछले दो हफ्ते से हम आपको वीकली Video Series नहीं दे पाए थे। हमें बहुत सारे लोगों की क्वेरीज में भी लिखा है कि सर आप प्लीज़, अ, Weekly Video Series लेके आएँ। तो हम इस बार मौजूद हैं आपके पास में एक बहुत ही बढ़िया फंडामेंटल स्टॉक और कुछ मार्केट के बारे में हम दोस्तों इस वीडियो में बातचीत करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि बजट के बाद ही तुरंत जितने भी शॉर्ट टर्म पोर्टफोलियोज और लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियोज हैं उसको हम सेपरेट रखने की बात करते आ रहे हैं और ये हम लोग बार-बार आपको बताते आ रहे हैं क्योंकि ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट के अंदर। अगर आपने दोनों चीज़ों को सेपरेट नहीं रखा तो आप बहुत नुकसान में चले जाएंगे। निफ्टी में जिस तरीके से अभी हमने हज़ार पॉइंट्स की गिरावट देखी, उसमें जितने भी शॉर्ट टर्म trading वाले लोग हैं उन लोग का बोलना है कि सर हम लोग ऊपर के लेवल से फंस गए हैं, एग्जिट नहीं कर पाए हैं क्योंकि लॉस हो रहा था। तो देखिए दोबारा दोस्तों ये यहाँ पे यही बात आ रही है सामने कि जो शॉर्ट टर्म के लिए चीज़ ली गई थी उसको लॉस हो, हो रहा है, इसलिए हम नहीं बेच पा रहे हैं और इसलिए हम एग्जिट नहीं ले पा रहे हैं, इसलिए वो धीरे धीरे करके वो लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट होती जा रही है। इसी बात के लिए दोस्तों हम लोग आपको पिछले तीन से चार महीनों से ये बात बताते आ रहे हैं। टॉप कहाँ बनेगा मार्केट का, बॉटम कहाँ बनेगा मार्केट का, ये प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल काम है। इनफैक्ट भगवान खुद भी अगर आ जाएं तो वो भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं। मार्केट में जिस तरीके से अभी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, इन्वेस्टमेंट करना गलत है, ऐसा कुछ लोग नवंबर मंथ में भी बोल रहे थे। वहाँ पे निफ्टी उस टाइम पे बारह हज़ार पाँच सौ पे देख के लोगों का बोलना था कि ये लेवल्स बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, अभी नहीं करना चाहिए इन्वेस्टमेंट। तो उसके बाद ही देखिए दोस्तों चार महीने में नवंबर के बाद में दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च में किस तरीके से मार्केट ने टर्न्स लिए और कितने बढ़िया यहाँ पे शॉर्ट टर्म trading में लोगों को मुनाफा होता हुआ दिखा। अगर यही चीज़ अगर मार्केट में अगर लोगों ने सोच लिया होता कि नवंबर मंथ के बाद में प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि पिछले दो से तीन महीनों में उन लोगों को कितनी बड़ी वो लोग यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिस करते। लॉन्ग टर्म में दोस्तों बिल्कुल भी जितने क्वालिटी stocks हैं आप अगर उसमें निवेश करते हैं, आप उसको होल्ड करते हैं तो उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपने अच्छे क्वालिटी के stocks रखे हैं तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। शॉर्ट टर्म में ज़रूर मैं मार्केट में बोलूँगा कि एक, जैसे एक महीने से हम लोगों ने कंसोलिडेशन देखा है, मार्केट जिस तरीके से नीचे आया है, इसमें बहुत सारे stocks इवन हमने भी जो रेकमेंड किए थे वो भी बहुत सारे stocks में बड़ी गिरावट देखने को मिली। और ना सिर्फ stocks के अंदर दोस्तों, मार्केट के अंदर खुद बड़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली। एक एक सेशन में निफ्टी हमें तीन सौ चार सौ पॉइंट गिरता हुआ देखने को मिला। वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा थी मार्केट के अंदर।
मैं जिस स्टॉक के बारे में हम लोग अभी देखा कि हमने बहुत सारी क्वेरीज हमें देखने को मिली, और दोस्तों आप सब लोगों को मैं इंश्योर करना चाहता हूं कि हम लोग काफ़ी बड़ी एनालिसिस के बाद ही कोई भी स्टॉक को रिकमेंडेशन करते हैं। और जैसा कि मैंने एक बहुत सारी मल्टीपल क्वेरीज देखी, उसमें मेरे को कानपुर प्लास्टिक नाम का स्टॉक भी बार-बार सुनने में आया कि लोग यहाँ पे ऊपर के लेवल पे ले लिया है, अब फंस गए हैं, अब क्या करें। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मिड कैप और स्मॉल कैप स्पेस में खुद ही 20 से 25% की गिरावट देखने को मिली है। बहुत सारे स्टॉक ऐसे हैं जो नीचे के नीचे के लेवल्स पे आए हैं ऊपर के लेवल से, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो स्टॉक्स के फंडामेंटल्स ही ख़राब हो गए, मार्केट ही ख़राब हो गया, या हमारी की पूरी की पूरी एनालिसिस ही ख़राब हो गई। बहुत सारे लोग हमें ये भी बोलते हैं कि हम लोग इनको फंसा देते हैं अलग-अलग ट्रेड में। दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर आपने अच्छी क्वालिटी के स्टॉक्स में अगर निवेश किया है, आप अगर उसमें कॉन्फिडेंस रखते हैं तो आप बढ़िया उसमें अपनी पोजीशन रखें। बहुत अच्छे कंफर्ट लेवल पे अगर आपने परचेज़ किया है तो आप कॉन्फिडेंस के साथ में उस स्टॉक को रखें। कानपुर प्लास्टिक की अगर बात करूं तो इसने अपने अभी जो फाइनेंशियल ईयर 2021 में ये लोग सबसे ज़्यादा हिस्ट्री में अपनी सेल्स नंबर, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट ये पोस्ट करने वाले हैं। और ऐसे में जब इसकी हिस्टोरिकल नंबर सबसे ज़्यादा अच्छे पोस्ट होने वाले हैं, ऐसे वक्त में ये स्टॉक अगर हमें ऑल टाइम प्राइस हाई जो इनका है उससे अगर नीचे मिल रहा है तो दोस्तों ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे इस स्टॉक को लेने के लिए। बहुत सारी क्वेरीज हमने जब क्वेरी एंड सोल्यूशन बॉक्स देखा इस बार का, तो हम यहाँ पे ट्राई करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को आंसर्स पहुँचाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा जितनी कॉमन क्वेरीज आई हैं उसके बारे में जवाब दें। पर दोस्तों 10, 20, 15 क्वेरीज से ज़्यादा हम लोग भी यहाँ पे आपको नहीं दे सकते हैं हर हमेशा। कुछ स्टॉक्स जो ख़राब हैं मार्केट में या फिर जो ख़राब वैल्यूएशंस पे हैं उनको लेना हाँ ऑब्वियसली बेकार डिसीजन है। मार्केट ने जिस तरीके से साढ़े सात हज़ार पॉइंट से निफ्टी में पंद्रह हज़ार चार सौ की हमें रैली दिखाई, उसके बाद में हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट की अगर हमें करेक्शन भी देखने को मिलती है तो वह करेक्शन की तरह नहीं बल्कि रेगुलर प्रॉफिट बुकिंग की तरह हमें यहाँ पे देखनी चाहिए। ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट इन्वेस्टर के लिए एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी होती है कि वो यहाँ पे एवरेज कर सकता है, स्टॉक्स से बाहर निकल के वो दोबारा फ्रेश ट्रेड्स ले सकता है। और जो नए इन्वेस्टर जुड़े हैं दोस्तों, मैं उनको काफ़ी समय से बोलते आ रहा हूँ कि आपको कॉशियस रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमने मार्केट में ऐसे बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स देखे हैं जहाँ पे पैसा जाता हुआ हमने देखा है लोगों का, बड़े-बड़े लोग, बड़े-बड़े ट्रेडर्स यहाँ पे नुकसान होते हुए हम लोगों ने देखे हैं।
जनवरी महीने से हम आपको हर तरीके से हर प्लेटफॉर्म के थ्रू बताना चाह रहे हैं कि आपको एक रियलिस्टिक सोच रखनी ज़रूरी है। शॉर्ट टर्म ट्रेड अगर आप करते हैं तो आपको वहाँ पे स्टॉप लॉस और टारगेट का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ऐसा भी नहीं है कि अगर सौ रुपये का टारगेट बोला गया तो सौ रुपये ही पे हम बेचेंगे। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे आपका प्रॉफिट अच्छा हो रहा है तो आप उसको बुक करें, क्योंकि प्रॉफिट बुक करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया सही समय पे तो मार्केट अगर उसके बाद में रिवर्स हो गया, आप वहाँ से नहीं निकल पाए तो दोबारा वही कहानी होगी कि शॉर्ट टर्म के लिए लिया था पर वो लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट हो गया। दोस्तों, लॉन्ग टर्म निवेशक को अभी बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। शॉर्ट टर्म में जितने लोग अभी कुछ ऐसे स्टॉक्स में फंसे हुए हैं जहाँ पे आपको लगता है कि यह उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, फंडामेंटल्स अच्छी नहीं है, वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा ओवरबॉट आ रही हैं, तो वो सेल ऑन राइस की स्ट्रैटेजी लें और उन स्टॉक से वो बाहर निकल जाएं। जो अच्छे फंडामेंटल्स हैं अगर किसी कंपनी के और आपको लग रहा है कि स्टेबिलिटी आ रही है तो आप वहाँ पे निवेश करें, उसमें कोई भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरीके से कुछ कंपनीज ने दिसंबर क्वार्टर में ख़राब नंबर्स पोस्ट किए, वैल्यूएशंस काफ़ी बड़ी आई, हमें लगता है कि वहाँ पे आपको एग्जिट लेना चाहिए और बेटर क्वालिटी स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। फाइनेंशियल ईयर 2022 जो आने वाला अभी अप्रैल मंथ से चालू होगा, वो दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 2021 की तरह नहीं होगा, जहाँ पे आपको मार्केट में वन साइडेड तेज़ी देखने को मिलेगी। मार्केट अलग-अलग तरीके से चलता है, कभी बढ़ता है कभी गिरता है, वॉलेटिलिटी बनी रहती है मार्केट के अंदर, तो आपको कॉशियस रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स को स्पेशली डिसिप्लिन मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब दोस्तों आइए बढ़ते हैं, हम अब बात करता हूँ मैं मार्केट के बारे में। दोस्तों मार्केट में जिस तरीके से हमने अभी कुछ समय में गिरावट देखी, उसके कुछ रीजंस मैंने नोट डाउन किए हैं, जिसमें सबसे पहला रीज़न है दोस्तों यूएस मार्केट की बॉन्ड यील्ड्स। ये चीज़ बहुत ज़्यादा अभी खबर में भी रही है, लोग बहुत पूछने भी आ गए कि भाई बॉन्ड यील्ड्स क्या होती हैं, हमें मार्केट में क्यों इफेक्ट कर रही है, क्यों हमें यहाँ पे दिक्कत देखने को मिल रही है, मार्केट क्यों करेक्ट कर रहा है बॉन्ड यील्ड्स के चक्कर में जब पहले तो नहीं करता था। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आप सब लोग को क्लैरिफाई कर दूँ बहुत ही ईजी शब्दों में कि जिस तरीके से बॉन्ड मार्केट में हमने को तेज़ी देखने को मिली है, वहाँ पे फेड के जो चेयरमैन हैं उन्होंने साफ-साफ तौर पे कहा है कि वो लोग इंटरेस्ट रेट्स बॉन्ड यील्ड्स के चलते वो लोग नहीं बढ़ाएंगे और इस इन्फ्लेशन को जो अभी बढ़ रही है उसके लिए वो लोग इंटरेस्ट रेट्स नहीं बढ़ाएंगे। तो इसलिए चिंता करने के लिए या फिर ज़्यादा सोचने के लिए कुछ है नहीं यहाँ पे। जो मार्केट में रिकवरी या जो इकोनॉमी में रिकवरी दिख रही है वो एक स्टिमुलस के कारण है, जो कि हमें पिछले साल जो नहीं तरीके अच्छे तरीके से मार्केट ने परफॉर्म किया था, इकोनॉमी ने ग्रो नहीं किया था, उसके चक्कर में अभी यहाँ पे आपको रिकवरी देखने को मिल रही है। ये फंडामेंटल रिकवरी नहीं है और हमें लगता है कि यहाँ से जो सिचुएशन है वो कंट्रोल लिमिट्स के बाहर चली जाएगी, ऐसी कभी भी सिचुएशन नहीं आएगी।
डोमेस्टिक रीज़न की अगर बात करूँ, दूसरा रीज़न जो मार्केट के गिरावट का है अभी और कॉन्फिडेंस में कमी का है, वो है कोविड नाइन्टीन। जिस तरीके से कोरोना वायरस के केसेस हमारे देश में एकदम दोबारा से बढ़ते हुए देखे हैं, पिछले बार के पैंडमिक से भी ज़्यादा यहाँ पे नंबर्स आते हुए देखे हैं, स्पेशली महाराष्ट्र में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में बहुत सारी जगह जहाँ पे लॉकडाउन लग गया है। तो ये सब चीज़ें दोस्तों अभी मार्केट को एक नेगेटिव सेंटिमेंट दिखा रही है। इस चक्कर में मार्केट का ट्रेंड भी आपको डाउन ट्रेंड में आता हुआ दिखा है। अच्छी बात यह है कि वैक्सीनेशन लगनी चालू हो चुकी है और धीरे-धीरे सभी को वैक्सीनेशन लग जाएगी। इसके कारण डेथ रेशियो में दोस्तों कमी आ जाएगी, बट कोरोना का जो, जो डर है वो आपको धीरे-धीरे कम होता हुआ नज़र आएगा। बट सभी को बहुत ही सुरक्षा इस बात में रखनी है, इस बात में कोई भी आपको ढिलाई नहीं करनी है। कोरोना अभी मार्केट में या फिर अपने पूरे वर्ल्ड से ख़त्म नहीं हुआ है, तो आप सभी लोगों को उसमें अच्छी तरीके से अपनी अपनी सावधानियां बरतनी बहुत ज़रूरी है। तीसरा रीज़न जो मार्केट में गिरावट का या फिर वॉल्यूम जो हम लोग को यहाँ पे कम होते हुए नज़र आया है, उसका रीज़न है मार्च महीना। दोस्तों मार्च महीना आप सभी लोग जानते हैं, आप, मैं और हम सब लोग इस महीने में ज़्यादा करके अपना पैसा टैक्स सेविंग्स में, म्यूचुअल फंड्स में, ई एल एस एस में, इन सब जगह निवेश करते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे अपने टैक्स इनकम के एडजस्टमेंट्स करने होते हैं। और जिस तरीके से मार्केट में आईपीओ का यूफोरिया चल रहा है, उस हिसाब से जो शॉर्ट टर्म पैसा है वो काफ़ी कुछ लोग सेव भी करके रखते हैं ताकि वो आईपीओ में निवेश कर सकें। हम यहाँ से दोस्तों कोई भी बड़ा करेक्शन मार्केट में एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। मार्केट जो है, अगर मैं आपको निफ्टी के बारे में बोलूँ तो निफ्टी जो है एक रेंज में ट्रेड करती हुई नज़र आएगी, एक कंसोलिडेशन फेज में नज़र आएगी। दो हफ्ते पहले ही जो हम लोगों ने Weekly Video Series का जो आपको वीडियो था वो आपको जो भेजा था, जो आपको दिखाया था, उसमें भी हमने यही बोला था कि मार्केट में जो निफ्टी में जो 15,400 का टॉप बनाया है वो ईजीली ब्रीच नहीं होगा। अभी भी मार्केट की जो कंसोलिडेशन रेंज है उसकी लोअर रेंज है 13,500 और अपर रेंज है 15,500। मार्केट इसी रेंज में अभी आगे आने वाले समय में काम करता रहेगा। स्टॉक स्पेसिफिक मूवमेंट्स आपको मार्केट में देखने को मिलेंगे और वही अपॉर्चुनिटी भी बनेंगे आपके trading और इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ के अंदर। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जो हैं उसको बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है, वो इसको एक अपॉर्चुनिटी की तरह लेना है। ये एक आपको अगर गिरावट मिलती है तो आपको डिक्लाइन से दोबारा एवरेज करने का, पोजीशन बनाने का एक अपॉर्चुनिटी देती है, जिसको किसी को भी नहीं भूलना चाहिए, स्पेशली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, स्टॉक का नाम लेना चाहूँगा जो हम Weekly Video Series में इस बार शामिल कर रहे हैं। बहुत ही बढ़िया स्टॉक है, बहुत ही बढ़िया क्वार्टर के रिजल्ट्स आए हैं।
स्टॉक का नाम है Bhanushali Bhan Engineering Polymers Limited. जो Bhansali Engineering Polymer Limited है, BEPL के शॉर्ट नेम से फेमस है। ये जो कंपनी है ये एक लो कॉस्ट एबीएस और सैन रेजिन्स बनाने के लिए मशहूर है और ये हाईली स्पेशलाइज्ड इंजीनियरिंग थर्मोप्लास्टिक में क्लासीफाई करती है। ये जो प्रोडक्ट बनाती है ये अधिकतर सेफ्टी मेजर्स के लिए यूज़ होते हैं जो कि कार और व्हीकल्स में लगाए जाते हैं। जिस तरीके से गवर्नमेंट ने अभी ये भी मैंडेट किया है कि अप्रैल महीने से कोई भी गाड़ी हो, छोटी या बड़ी, उसमें मिनिमम दो एयरबैग्स होने ज़रूरी हैं सेफ्टी मेजर्स को ध्यान में रखते हुए। और ये कंपनी जो रेजिन्स बनाती है वो ज़्यादा करके एयरबैग्स और एबीएस सिस्टम में काम में लाए जाते हैं। और दोस्तों इसी बात का बेनिफिट इस कंपनी को आता हुआ आपको दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे इस मार्केट में इनका कोई भी मेजर कॉम्पिटिटर है नहीं BEPL का। और इस मोनोपोली होने के कारण इनको बिल्कुल वॉल्यूम ग्रोथ में यहाँ पे बढ़त होती हुई दिखेगी, सेल्स में बढ़त होती हुई दिखेगी। अब मैं अगर आपको इसके परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, जो क्वार्टर थ्री का मैं आपको परफॉर्मेंस बोल रहा था, बहुत ही बढ़िया शानदार नंबर्स पोस्ट किए हैं इस कंपनी ने। सेल्स जो है वो 260 करोड़ से बढ़ के 411 करोड़ पे आ गई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो इस कंपनी ने बताया है वो 25 करोड़ से एक सौ चौरासी करोड़ पे आ गया है। नेट प्रॉफिट जो 17 करोड़ था पिछले दिसंबर क्वार्टर में, वो इस दिसंबर क्वार्टर में 136 करोड़ आ गया है। अगर मैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करूं तो दोस्तों 9% से बढ़ के 45% पे पाई गई है। और अगर मैं इसके पहले 9 महीने जो फाइनेंशियल ईयर 2021 है, अगर उसके परफॉर्मेंस की अगर आपको जानकारी दूं तो इनके सेल्स नंबर टोटल 819 करोड़ पे रहे हैं। नेट प्रॉफिट 170 करोड़ पे रहा है, जो कि लास्ट ईयर 59 करोड़ ही था। और अगर मैं ईपीएस के बारे में बात करूं तो इन 9 महीनों में इस कंपनी ने, इस स्टॉक ने 10.27 की ईपीएस क्लॉक करी है और अभी ये करंटली 14 के पीई मल्टीपल पे ट्रेड कर रहा है। दोस्तों ये स्टॉक एक साइक्लिक बिजनेस में, ये कंपनी जो है वो एक साइक्लिक बिजनेस में चलती है, जिस, जिसमें कि कई जब इनके प्रोडक्ट के प्राइसेस बढ़ जाते हैं तब इनको बहुत ही अच्छे प्रॉफिट्स आने चालू हो जाते हैं। अगर इनके प्रोडक्ट्स के प्राइस लो हो जाते हैं तो ये कम प्रॉफिट शो करने लग जाती है। बट जो अभी का जो करंट सिनेरियो है उसमें आने वाले 2 से 3 हफ्ते इस कंपनी के लिए बहुत शानदार हैं। अगर मैं आपको इस फंडामेंटल जानकारी दूं इस कंपनी की, तो इसकी टोटल इक्विटी जो है वो 17 करोड़ की है और इस इक्विटी के सामने इनके पास में बहुत बड़ा रिजर्व 365 करोड़ का है। ये कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है, जो कि इस कंपनी की बहुत ही अच्छी पॉजिटिव बात है। आने वाला फ्यूचर इसके लिए बहुत ही बढ़िया है। अगर मैं आपको इसके होल्डिंग्स के बारे में बताऊं, प्रमोटर होल्डिंग के बारे में, तो प्रमोटर के पास में 56.45% स्टेक है और बाकी जितना भी पैसा है वो पब्लिक इन्वेस्टमेंट का है 43.55% का। जिस तरीके से गवर्नमेंट ने एयरबैग्स को मैंडेटरी किया है, छोटी या बड़ी कोई भी गाड़ी हो, उस हिसाब से BEPL बहुत ही बढ़िया बिजनेस करते हुए आपको नज़र आएगी।
और ये जो स्टॉक है ये जनवरी 2021 में करीबन 180 के लेवल पे था, जहां से करेक्ट होके अब ये 150 के लेवल पे आ गया है, जो कि एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। हमें लगता है जिस तरीके से कंपनी ने दिसंबर क्वार्टर के नंबर शो करें वैसे ही नंबर्स इनको मार्च क्वार्टर में और आने वाले क्वार्टर्स में दिखाएगी, जिसमें कि यहाँ पे एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पे मिल रही है। स्टॉक जो है हमें बढ़िया अट्रैक्टिव नज़र आ रहा है, वैल्यूएशंस बहुत कंफर्ट लेवल पे हैं, तो हमें लगता है कि जो भी मीडियम से लेके लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना चाहता है उस हिसाब से ये BEPL बहुत ही बढ़िया कंपनी है। अगर आपने अगले आने वाले 9 से 12 महीनों में इसमें इन्वेस्ट किया तो आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे आते हुए दिख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी इस वीकली वीडियो श्रृंखला की। आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। आप अपने दोस्तों और परिवार को ये वीडियो दिखाएं, जानकारी शेयर करें और Equity99 के परिवार को और बड़ा करें। Thank you so much. This was Rahul Sharma from Equity99. Have a very nice week ahead.